हेलो एब्रीबान कैसे हो आप से भाई हो कि आप सब अच्छे होगे मैं भी ठीक हूँ और आज का वीडियो जो है वो दो दिन पहले कमिनेटी लगाई थी कमेंट सेक्षन वाली उसके उपर है तो उमीद करूंगी कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद नहीं होता वीडियो रिकार्ड करने का इसलिए मैंने कमी वीडियो डाले हैं आप लोग देख सकते हो तो आज मैं इसको कवर करी हूँ लेकिन अपसे वीडियो कमेंट सेक्षन वाली साथ के साथ आया करेगी पहला कमेंटर सुनम जी का इनों लिखा मुझे तो लगता है दो देखा के भी शरम नहीं आती इसको सही बात कई अगर वो वापिस भेज देता है तो इसका मतलब साफ है कि फिर वो भी मिला हुआ है यह दोनों भेनबाई मिलके कंटेंट के लिए हम लोगों को पागल बना रहे हैं इसके बाद दूसरा कमेंट है सोनम जी का इनों लिखा है अरे मा मैं भी कोई सेल्फ एस्पक नाम की चीज़ नहीं है सोशल मेडिया पर इतना बदनाम होने के बाद भी फिर भी आ जाती है तो देखो मा के बारे में अगर आप बोलो सेल्फ एस्पक नहीं है तो मा को बागल बना के लाया जाता है जो जबर दस्ती बेवकूब बनाय इनको कोई फरक नहीं पुड़ता कोई एक दूसर से बात काना भी नहीं चाहता है इनके घर में है ना उसके बाद रेनुक पूर जी ने इनके मैसेज को रिपलाई किया मा को भी गंदगी में रहने की हैबिट हो गई है गदी के साथ रह के तो यह बात भी है कि वह वहां समान मा और आज वेहान की कपड़े लेने को आ गई हद्य सेल्फ रिस्पेक्ट जैसे कोई चीज नहीं होती इनसान में तो इन्होंने यह मैसेज लिखा है उसके बाद सोनम जी ने रिपलाई लिखा है जे फूरी फैमले ही शेमलेस है भाई भी मिला हुआ है इसी के साथ उस यह मिले हुए हैं सब के सब इसले इनको कोई फरक नहीं पड़ता अगला मैसेज रेनु जी ने रिपलाई किया सोनम जी को चलो जो भी हुआ हमारा तो इंटर्टेंडमेंट हो रहा है तो सोनम जी ने लिखा है कल भाई के घर भेजाता मा को भाई से बात करके सब हो गया कोच बेशरम लोग है यह बाई तो सोचल मेडिया पे पहले बदनाम करो फिर ले आओ मा को इस बार गलती अंकुर की होगी अगर भीजा उसने तो तो फिर यूजर करके आईडी है उन्होंने मैसेज इनको रिपलाई किया है आज कैसे लेकर पहुँच गया मा को मा को चाहिए दूसरी बन मालू लेकिन पूरी फामली ही बेशरम है यूटूब पे आके गंद मचा रखा है ड्रामा तो इन्हीं का दूसरा मैसेज है आपन तो इंजॉय करते हैं कमेंट्स पढ़ो इंजॉय करो पता ही नहीं क्या होने वाला आगे विहान के बहाने तो सब एक हो देता है मां को सोशल मेडिया पर बंदनाम करवाने तो यूजर वाली आईटी ने रेपलाई कि है मुझे तो लग रहा है उस दिन साइकलोन के हस्बंड का बताना भी सोचा समझा प्लाइन था व्यूज के लिए अब सब फैमली मिलकर ड्रामा कर रही है तो सोनम जी ने काम होता है काणी से दो दिन बच्चा संबहालना पड़ा देखो कैसे नाटक कर रही है और जूट देखो कितना बोलती है कि मां मेरे बेटे से उसको घर आने नहीं देती थी बच्चे को अब देखना पड़ता है इसकी अवारगर्दी बंद हो गई है तो मुझे तो ये भी शक है कि इसका बच्चा सोता भी है इसकी मां के पास ही था हाँ ऐसा भी हो सकता है अब इसकी अवारगर्दी बंद हो गई है तो इसलिए इसको दिक्कत हो रहा है रोईनी जी का मैसेज है व्यूज काम हो गए है इसलिए माप आप चाहिए आज बड़ा ग्यान द है कभी देखा उसकी वाइफ भाई के नाम से व्यूज लेती हो पता है ना पता है क्यों क्यों नहीं उनका नाम लेती क्योंकि इसकी बावी ने इसको सारी बोल खोली थी रियक्शन चैनल वालों के पास पीजी में क्या क्या करती थी सन्नी को कैसे फसाया था अगर उनका ना अब तो बेशर हम्हें इतनी बार माजो निकाला है फिर अंकुर भेज देता है मुझे तो इस दिन ही लग रहा था जिस दिन बोल रहा था कि एक वीडियो लाऊंगा लाइव आया बना कर खाना बना कर सब फैमली इंजोई करेगी पागल बना रहे हैं सब मिलकर आज बोल रही है मेरे फादर को कुछ पी कुछ पुरा नहीं लगता इसलिए मैं कुछ भी बोलती रहा हूं सोशल मेडिया पर हद दभाई यह तो लोहों के साथ खेल रहे हो मिलके सब भरना माता जी क्यों जाना पड़ा इतना जल्दिया जेंटली था क्या पांस दिन चैन नहीं मिला कपड़े ढूंडने को मांगने आ गई सोनम जी ने रिपलाई लिखा है भाई मैं मिले हूँ है तब भाई की वीडियो आई नहीं आस तक वो लाइव में बोल रहा था कि एक वीडियो आईगी और क्लेयर करूंगा इतना नाटक था सब तो सब नाटक था यह तो समझ में आ गया ममता जी का मैसेज है पड़ो सी कितने दिन संभाल लेंगे मां को तो बुलाना ही पड़ेगा कपड़े कौन दोएगा चार महीने से इसने एक कपड़ा नी धोया ममता जी यह सोचो कि यह चादी चादी कर रही है ससुराल जाके क्या करें विचारों को नंगा गुमाई कि यह गंदे कपड़ों में गुमाई की मंचु चाजी का रिपलाई है बस इसकी वाशिंग मशीन नहीं दिखाई दे रही जो बाहर रहती थी शायद बेच दियो तो मंता जी ने लिखा हाँ हो सकता है अगला मेसेज है यूजर करके जो आइडिया उनने लिखा सब एक से लगते हैं मुझे जैसे जैसा ड्रामा हर बात पर होता है वही शुरू मा आएगी पक्का अब इसके कपड़े दुले हो हाँ हो सकता है मा आएगी तो कपड़े दुलेंगे वैसे नहीं दुलते सनी योगिता जी का मेसेज है मुझे तो अंकुर परदय आती है यह सब मा बीटी मिलकर उस बिचारे लड़के को पागल कर देंगे देगे वो भी शाणा है वो भी शरीफ नहीं है यह तो मैं आपको स बिमार मा से उसकी सेबा कुछ नहीं करनी है इसको सही बात है यूजर करके आईडिये नहीं लिखा आजकल क्या चल रहा है यह सच में लगता ही नहीं कोई सच्चा है बस सब का कॉंट्रोवर्सी का ना है वी उसके लिए आपस में लड़ते हैं कि चड़ू चाल देते हैं को अपना समान बांद कर नहीं ले गई सही बात है मा समान निसले नहीं ले गई क्योंकि मां को मालूम था कि मुझे चार दिन बार वापिस आना है तो वह कंटेंट वेस्ट था सब कुछ सोनम जी ने लिखा बरतन कपड़े दोने वाले पड़े हैं अब मां आईगी तो वाश ह तो भाई पर भी रियक्शन वीडियो आनी चाहिए बिल्कुल आएगी भेजे तो सही एक बार वापिस मैं तो हमेशा बोलती हो पी आर करता है और गलर टाइटल गलर थमनेल डालके यूजर जी ने लिखा भाई आज तो आया भी होगा मा को लेकर कल विहान गया था वो भी साथ ही गया होगा लोगों का कुछ नहीं है सब ड्रामा है क्लियर हो गया आप तो आगला मैसेज है मुथू लख्ष्मी करके मुथू लख्ष्मी करके इनों लिखा content नहीं मिल रहा था घर में कपड़ा नहीं धूल रहा था बच्चे का ड्रामा करके अपनी मा को बला रही से लिए सब ड्रामा मा को भर से कालो फिर बुलाओ फिर निकालो फिर बुलाओ यही कंटेंट है बस इसका तो बस यही कंटेंट है उसके इलावा कुछ नहीं बचा हुआ रोईनी जी का मेसेज है मुझे तो लगता है इसका भाई भी मिला हुआ है इसके प्लान में इन दोनों भाई बेहन ने माप को फुटबॉल बना दिया है मैं काऊंगी माबाप भी मिले हुए है भाई बेहन तो छोड़ो माबाप भी मिले हुए इनके अगला मेसेजर जो ही सिद्धी जी का इन्हों लिखा है बैन कंप्लेन होई है इनके घर की घर से बदभू आ रही थी शायद पॉटी भरी होगी या डाइपर होंगे सुबा लेडेस पुलेस आई थी तो इसमें दर्वाजा नहीं खोला हम सबने कंप्लेन के तो इनके घर के ब जानते हैं आपकी बात होती है ननुजी ने लिखा जी आपको तो रोज प्ल्मी देखने को मुलती होगी पूरी साईकलोन पूरी कलौन ही को इंटर्टेन कर रही होगी क्योंकि क्योंकि कई भी चालू हो जाती है पुनम जी ने लिखा इसमें भी कीड़े चल रहे होंगे ऑनली घर से नहीं इसके बच्चे से भी बदबू आती होगी जुई जी ने लिखा बैन ये डैश आपकी डाइपर्स में पोटी करती है वही डाइपर भरा हुआ पहने रहती है अगला मेसेज है अंजली जी का ने लिखा कैसी लो क्लास लेडी है इससे चीप औरत भी देखी नहीं मैंने कोई ल घंजली दिख रहा है खाना नी बननारी कपड़े नी ढुंघ दोरी इतनी बेशरम बता भी नीरी है मा को बोल रही है बेहान के कपड़े दो चीपडरी होट करता दो तो ऐसी कोई नहीं होती संव्रान जी की सारी वीडियो भीकि जी 10aut再來 dot तो एक दिन की नहीं है कपड़े तो बदलती नहीं दो दूले गें नहीं तो फिर पैने की क्या अंजली जी ने लिखा बार-बार एकी बात पती के मरने के बाद माएके आ गई दुख देखा दुख देखा माएके में कितनी बार सुनाएगी की बात आप क्यूं बोलती है ये अब तो खुद के गर में रहती है फिर भी माय के वालो को ससुराल वालो को दे रहे की कंटेंट आटक जाता है और भी बचा इसके पास क्या की घर सड़ रहा है उसका भी कंटेंट बना देती है रहे सडेली सही बात है इसके पास कंटेंट है ही का और अब तो खुद के गर में रह रही है तो माय का और सुसराल क्यों बदनाम किया हुआ है अगला मैसेज अजली जी का भी एसरेली डैश को कितनी बार धुलन बनाईगी खुद तो हर दूसरे दिन धुलन बनती है इसके पड़ोसी बागल हो गए है कुछ भी कंटेंट धुलनी बना डाला शादिश चुदा को अच्छा वो जो पीछे इनका कंटेंट आया था लहंगे आया थे वो सब आया थे तो वो भी इनी के घर के थे पड़ोसन सामने वाली पड़ोसन के अब अर्जी टी ने लिखा है डैश और परी की ममी इसकी हल्प करके घर साफसुत्र कर देंगी पागल घर ठीक कर ले घर ठीक हो जाएगा तो आप कमेंट किस पर करोगे यह बताओ पहले अंजली जी लिखा यह बोलती है कि अपने बच्चे के 45 दिन से 4 साल का कर दिया मैनत करी तपस्या करी तो मैंटल अहसान फरमोश और तुझे तरी मां ने 34 साल का कर दिया उसकी क्या उसका क्या उस मां का तपस्या नहीं थी इसकी मर्जी से शादी कराई फिर बापिस आ गई माई के में और इसके साथ साथ इसके बच्चे को भी पाला ऐसी बेशरम हमारा उरत तुझरा भी शरम नहीं कि तू क्या बोल रही है क्यों उस मां के पिछे हादों कर पड़ी है जी लेने तो उसे दो-चार दिन बच्चे हैं बाकी कि कसर तुने निकाल दी आप तो छोड़ दे उसको ये मेसेज तो बिलक अगला मेसेजर इनों है आप कितनी बार रिष्ता आया और इन्ज मेरिज का बोलेगी एक बार बता दिया कि रिष्ता आया तो तुने 5 वीडियो में टॉपिक बनाएगी कोई कंटेंट नहीं बचा फिर बोलती है इंटरी रिबील नहीं करेगी नाम नहीं बताएगी कहां कह हां का है वो नहीं बताएगी क्यूं वीडियो चापने में लगी है क्यूं करेगा कोई अन्मेरिड लड़का तेरे से शादी जब तेरे को पता है पहले तेरे साथ गलत हुआ तो फिर क्यूं घर वाले घर क्यों फिर बीना घरवालों के सामती से शादी करना है जब कोई रिष्टा है ही नहीं तो कितने दिन से बात इस खीचेगी इस टॉपिक को को दिन हो जाएगा जब जल्दी का कोई कंटेंट तयार रखना सही बात है कि टॉपिक की खीचना और तो कुछ काम है नहीं उसके पास और लिब्या जी का मैसेज है आई वाना नो कि ये शादी का रिष्टा तीन दिन पहले चार दिन पहले आया और इसके काउंट घर वाले न खुद ही ट्रैक नहीं रख पाती है अपने जूट की लड़की लड़के ने पहली बार मैसेज किया अगर उसका जूट माने तब भी घर वाले बात करते हैं फिर भी हवा में रिष्टा भेज दिया लड़के ने बीना बात किये पहला मैसेज आज भेजा है तो रिष्टा क पहले कैसे भेज दिया हो सही बात है सपने में रिष्टा भेजा था उसने और बता दिया था कि मैं आप से मैसेज में बात करूंगा तीन दिन बाद और आप पहले कंटेंट छाप लो तो यही सारे मैसेज थे जो मीट करती हूं कि सबके कबर हो गए होंगे वीडियो पसंद आ झाल्ड़िक बात है सबस्क्राइबगा था जाइएबगा यही थे यही जिरी झाल्ड़ दो बाता है सबस्क्राइबगा तो यही एंचाल्ड़ कि एजशे खिती है सबस्के आप पहले ह।